मिवाद के घासएडा गाउं से बिरियानी के पतीले गायब गौकसी पन नकेल कसने में खाकी को मिला मिवाद के लोगों का साथ बता दें गौकसी तथा गौ तसकरी में कमी देखने को मिल रही है ना केबल कौकसी की घटनाएं कम होई हैं बलकि दूसरे राच्चों से गायों की तसकरी में भी बड़ी गरावट दर्ज की जा रही है यही कारण है कि नुहुचिले में एक काउं में कई-कई दर्जन ब्रियानी के पतिले अब पूरी तरह से गायब हो चुके हैं खाकी की सकती के साथ-साथ इसमें आमजन के सहयों की जितनी प्रसंसा की जाए उतनी कम है एतिहासी गांदी ग्राम घासेडा में ब्रियानी के परतन पतिलों का अब पूरी तरह से सपाया हो चुका है जहां कई दर्चन प्रियानी के पतिले गुरोग्राम अलवा राश्टी राश्मार पर घासेडा काउं में दिखाई पड़ते थे अब वहां तुर्वीन से भी देखने को एक भी पतिला नचर नहीं आया गौकसी तथा गौतसकरी की वार्दातों में कमी आने से नकेवल इस्तानिये लोगों ने राहत की सांस ली है बलकि पुलिस वहां के अधिकारे भी लोगों के सहायों की सरहाना कर रहे हैं आपको बता दें कि हर्याना का मुस्लिम पाउले नुहू मिवात जला गौकसी तथा गौतसकरी के लिए काफी बदनाम था यही वजह थी कि बजरंग दल से जुड़े लोग आये दिन किसी ना किसी घटना को अंजामते रहे थे जिसकी वज़े से नाकेबल कई लोगों की जान चली गई थी बलकि काफी लोग मार पीट के दोरान घायल भी हुए इस तरह की वारदातों से इस्तानी लोगों के साथ साथ पुलिस महेक में की फजियत भी हो रही थी कानुन हाथ में लेकर कारवाई करने वाले बजरंग दल से जोड़े लोगों की जमकर निंदा भी हुई सड़क से विधान सबा तक में बजरंग दल की कारवाई पर सबाल उठे सरकार ने गौकसित था गौत असकरी रोकने के लिए सक्त कदम उठानी शुरू किये जो पिछे हमने वियान चलाया था कि ग्राम पंचायतों से और उससे पहले ग्राम सा बाउं से जो प्रस्ताव पारित करवाई थे और उनको फिर हमने फुलोग किया हमारी टी में जाती रहती हैं कई वगर में खुद भी गया तो उससे काफी असर आया है दूसरा हमने जो रेट्स की जो हमारे पुराने पेंडिंग अपराजी थी उनको पकड़ा तो इस जे सब चीजे मिलके काम कर रहे हैं और इनका काफी असर आया है दूसरा हमने जब से ये ड्राउं का सिस्टम हमने चलाया ड्राउं से निगरानी करनी शुरूर की है तो उसका भी काफी असर देखने को मिला है और सबसे बड़ी बात कि आम जंता का साथ इसमें मिला है कहीं भी गोकसी की जैसे हरकत होती है तो तुरं तुने सुचना मिल जाते हैं और उसका एक्षेन भी लेते हैं पुलिस अधिक्सक यानी पुलिस कप्तान वरुण सिंगला नुहु ने गोकसी तथा गोत तसकरी को रोकने के लिए नकिवल गोवन से चुड़े पुराने मुकात्मों में आरोपियों की धरपकड तेज की गई बलकि गोकसी तथा गोत तसकरी पर ड्रौन इत्यादी से भी न मेठियां पनाई गई और गोकसी तथा गोत तसकरी से जड़े लोगों पर नजर रखी गई उसका असर चन दिनों बाद ही दिखाई तेनी लगा जिस इलाके में बड़े पैमाने पर गोहत्या की बात की जाती थी अब उस इलाके में छुट-फुट घटनाएं सामने आ रही अभी भी पुलिस वहाग पूरी तरह से सतर्क है और इस बुराई को पूरी तरह से दूर करने के लिए आमजन का सहयोग ले रहा है जिन गाओं में अधिकतर गोकसी की जाती थी उनको चिन्हेत कर सबसे पहले पुलिस वहाग नी उनी में चाकता अभियान चलाया और ग्राम के सहायोग से कमेटियों का गठन किया गया था हर गाओं में पुलिस वहाग का एक जवान क्राउं पहरी के रूप में नियुक्त किया गया जो गाओं के लोगों की हर अरकत पन नजर रखने का काम करता है गौड तलव है कि गौकशी तथा गौत असकरी की वज़े से इस इलाके का सधियों पुराना भाईचारा खराब हो रहा था बजरंग दल से जुड़े लोग प्रदेशवर से आकर यहाँ पर गौकशी तथा गौत असकरी रोकने का दम भनने लगे उसी के चकर में कई बड़े विवाद हो गए भरतपुर जिले की बात की जाए तो पहाडी तैसिल के घाटमी का गाओं के नासिरवा चुनैत को जिंदा चलाने की घटना लोगों के सामने आई तो हर किसी ने इसकी निंदा की कुल मिलाकर नुहुचिला अब पुरानी बातों को भूल कर आगे बढ़ने में पुलिस वहा का जीतोर सहयो कर रहा है सतीस वत्स डियेसवी प्रोचपुर जिरका की मेहनत की जितनी सरहाना की जाए उतनी कम है आप देख रहे हैं नुहु मिवास से लियाकत अलिक रिपोर्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और रोजा ना देखते रिएगा जिले की तमाम छोटी बड़ी ख़बरें तो इन सभी चीजों ने बंचायतों ने और जो हमारे सोर्सिस थे उन्होंने और पुलिस ने एक मिल्क की काम किया है उससे हम इसमें कमी लाने में कामियाब हुए हैं और बिरियानी का भी यही कारण है कि जब गौकसी पर लगाम लग गई है तो बिरियानी में भी गाउं में जाके मोटिवेट किया लोगों को फिर कई बार हम ठाने में बुला के मीटिंग करते हैं वहां मोटिवेट करते हैं तो लोगों की समझ में यह बात आ रही है कि गवर कानूनी काम करना ठीक नहीं है उन्हीं के खुद के बच्चे खराब होते हैं तो यह चीजें ह हम समझाने में किसी ना किसी हथ तक कामया हो रहे हैं और उसी का आसर ये देखने को मिल रहा है